Good morning six class. Last videos में हम सभी ने who I am chapter के फोर्थ पार्ट्स को अच्छे से पढ़ा था। अब हम सभी इसके Question Answer पर आते हैं, तो चलो शुरू करते हैं। Answer the following questions. Peter's favourite day of the week is Sunday because. हम सभी ने अभी पढ़ा था लास्ट वीडियो में कि पीटर का पसंदीदा दिन संडे होता था, क्योंकि on that day his whole family always goes to cinema hall, क्योंकि इस दिन उसका पूरा परिवार सिनेमा हॉल में मूवी देखने के लिए जाता था, है ना। Cinema hall to see a film. आप सभी को ये लिखना है। नेक्स्ट है नासिर वांट्स टू लर्न। हमने जब नासिर के बारे में पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि किस तरीके से उसके पिताजी को जब प्रतिवर्ष नए बीज खरीदने पड़ते थे और जब उसे पता चला था कि उसके दादाजी हमेशा बीजों को बचा के रखते थे और उन्हीं बीजों से खेती करते थे, तो वो क्या चाहता था, the methods of preserving seeds. Nasir wants to learn the methods of preserving seeds. Okay, next question हम पढ़ेंगे। Dolma believes that she can make a good prime minister. Dolma को यह विश्वास था कि वह बहुत ही अच्छी क्या बनेगी, प्राइम मिनिस्टर। हालाँकि उसकी इस बात पे सभी जने हँसते थे, पर उसे ऐसा विश्वास था क्योंकि she confidently solves her classmates problem. वह पूरे आत्मविश्वास के साथ अपने सभी क्लासमेट्स के जो, अ, समस्या होती थी उनका समाधान करती थी। चलो अब हम इसका बी लेते हैं। आप सभी ने मेरे साथ इस चैप्टर को बड़े ही अच्छे से पढ़ा है। सो राइट ट्रू और false against each of the following statement. यहाँ नीचे जो स्टेटमेंट दे रखा है उसके अनुसार हमें ट्रू और फॉल्स भरना है। ओके, सो चलो हम शुरू करते हैं। Peter is an only child. क्या पीटर एक ही बच्चा था उसके माता-पिता का? नहीं। जब हमने पीटर के बारे में बात की थी तो हमने जाना था कि जब वो सिनेमा हॉल जाते थे तो उसने बताया था कि उसके दो भाई और थे। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? फॉल्स। क्या लिखेंगे? F A L S E, false. Second है, when Sarabjit gets angry he shouts at people. जब सरबजीत को गुस्सा आता था, क्रोधित होता था वह, तो वह लोगों पर चिल्लाता था? नहीं। हमने जब इस सरबजीत के बारे में पढ़ा था तो हमने देखा था, सुना था कि किस तरीके से जब वह गुस्से में होता था तो वह अपनी नज़रें झुका करके और अपने जूतों को देखता था। तो यह जो स्टेटमेंट है यह भी कैसा होगा? फॉल्स होगा।
Third, Nasir live in the city. Nasir जो है वह शहर में रहता था? नहीं, जब हमने नासिर के बारे में पढ़ा था तब हमने पढ़ा था कि वह एक गांव में रहता है। तो हम इसमें भी क्या लिखेंगे, यह स्टेटमेंट भी कैसा है, false. Okay, next, Radha's mother enjoys doing things with her. Radha की माताजी उसके साथ में चीज़ों को करने में, अ, प्रसन्न होती थी, एंजॉय यानी आनंद लेती थी। तो हमने पढ़ा था किस तरीके से राधा की माताजी उसे पेड़ पर चढ़ने को मना कर रही थी, लेकिन वह उसके साथ में खुद पेड़ पर चढ़ के बैठी और दोनों ने साथ में वहाँ पे खाना पीना एंजॉय किया था। तो इसको हम कर देंगे ट्रू। यह स्टेटमेंट कैसा है, ट्रू। होपफुली आप सभी को यह स्टेटमेंट समझ में आए हैं और यह क्वेश्चन भी। तो मैं इन Question Answers और, अ, ट्रू फॉल्स का पीडीएफ आपके साथ में शेयर करती हूँ ताकि आप सभी इसे आराम से लिख सकें अपनी नोटबुक में एंड बुक में, और उसके बाद में वेडनेसडे को स्कूल आकर के जमा करवा सकें। ठीक है, ओके, thank you. आप सभी इसे अच्छे से लर्न कीजिएगा।